आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। कैसे हैं सब? I hope कि बहुत अच्छे होंगे, I know, और आप सभी की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी ही चल रही होगी। तो आज की इस सेशन में हम इनइक्वालिटीज का क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे और एक कॉन्सेप्ट पे सारे क्वेश्चन हम बनाएंगे। वो कॉन्सेप्ट है डोरमेट, कॉन्सेप्ट है डोरमेट। उसी कॉन्सेप्ट पर आज इनइक्वालिटी का सारा क्वेश्चन हम लोग सोल्यूशन करेंगे। बढ़ने से पहले एक चीज का और डिस्कशन कर लेते हैं, समझ लेते हैं वो क्या चीज है। जैसे कंक्लूजन, यदि कंक्लूजन में इस तरह से दिया हुआ हो, देखिए ये जो सिंबल है ये विदाउट डोरमेट है और ये जो सिंबल है ये डोरमेट सिंबल है और इक्वल जो है वो डोरमेट में आ जाता है सिंबल, ठीक है। इस इस तरह से कंक्लूजन यदि आता है तो ये कंक्लूजन बोलता है, क्या बोलता है कि हम तभी सही होंगे तब स्टेटमेंट के हम किसी के घर के दरवाजे जा रहे हैं और कम से कम एक दरवाजा ऐसा होना चाहिए जहां पे डोरमेट ना लगा हो, जहां पे डोरमेट ना लगा हो, मतलब इस तरह का सिंबल ना हो, इस तरह का सिंबल हो, तभी ये कंक्लूजन सही होगा। ये यदि डोरमेट लगा होगा हर दरवाजे पे तो कंक्लूजन गलत हो जाएगा। आगे देखिए, इसी में यदि कंक्लूजन इस तरह से दिया हो तो ये भी कंक्लूजन कहता है, क्या कहता है कि हम तभी सही होंगे जब हम स्टेटमेंट में हर किसी के घर के दरवाजे जा रहे हो और हर दरवाजे पे हमें डोरमेट लगा हुआ होना चाहिए। यदि डोरमेट नहीं लगा होगा तो कंक्लूजन is wrong, यदि नहीं लगा होगा तो ये कंक्लूजन रॉन्ग हो जाएगा बाबू लोग, यदि लगा होगा तो ये कंक्लूजन राइट हो जाएगा। बस यही कॉन्सेप्ट है डोरमेट। आज सारा चीज क्लियर होगा हमारा क्वेश्चन के द्वारा। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये रहा हमारा फर्स्ट नंबर। देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, स्टेटमेंट दिया हुआ है, ये हमारा रहा स्टेटमेंट यहां से यहां तक, और ये रहा हमारा दो कंक्लूजन, ये रहा फर्स्ट, ये रहा सेकंड, ठीक है। अब कंक्लूजन कहता है कि हमें बी से ई के घर जाना है, बी से ई के घर जाना है, और ये कंक्लूजन तभी सही होंगे जब हम बी से ई के घर जा रहे हो और हर दरवाजे पे डोरमेट लगा हो, हर दरवाजे पे डोरमेट लगा हो तो हम सही होंगे। चलिए चेक करते हैं कंक्लूजन गलत है या सही है। बी से ई की ओर जाना है तो सबसे पहले स्टेटमेंट में हम ये देखेंगे कि बी और ई है कहाँ पे। तो बच्चा लोग हम चेक कर पा रहे हैं कि बी यहाँ है और ये रहा ई यहाँ, ठीक है।
अब बढ़ते हैं आगे, बी से सी गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा है, सी के घर पहुंचे। सी से डी गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा है। डी से ई गए, दरवाजा ओपन है बट डोरमेट नहीं लगा है, डोरमेट नहीं लगा है, मतलब ये कंक्लूजन रॉन्ग। चलिए अब सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है। सेकंड क्वेश्चन में स्टेटमेंट दिया हुआ है। सेकंड कंक्लूजन को हम लोग चेक करते हैं। बोलता है पी से एफ के घर जाना है। अब चेक करेंगे तो ये कंक्लूजन बोल रहा है हम तभी सही होंगे जब कम से कम एक दरवाजा पर डोरमेट ना लगा हो। चेक करते हैं, पी से एफ जाना है, पी से एफ जाना है, ठीक है। पी से क्यू गए, क्यू से ई गए और ई से एफ आ गए। पी से क्यू गए, दरवाजा ओपन डोरमेट है। क्यू से ई गए, दरवाजा ओपन डोरमेट है। जब ई से एफ जा रहे हैं तो दरवाजा ओपन है बट डोरमेट नहीं लगा हुआ है, मतलब ये कंक्लूजन सही होगा। समझ में आ रहा है सभी को? देखिए पी से क्यू गए तो दरवाजा तो ओपन है बट डोरमेट लगा हुआ है। हमने पहले बताया कि ये जो साइन है ये विदाउट डोरमेट है और ये जो साइन है ये डोरमेट साइन है, ठीक है। अब इसको दोनों में ले लेते हैं, समझ में आ गया। तो उसी प्रकार पी से क्यू गए तो दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है भाई। क्यू से ई गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है। जब ई से एफ के घर जा रहे हैं तो दरवाजा ओपन है, एफ के घर पहुंच गए बट डोरमेट नहीं लगा हुआ। और कंक्लूजन भी यही कहता है कि हम तभी सही होंगे जब कम से कम एक दरवाजा पर डोरमेट ना हो, मतलब कंक्लूजन सही हो गया। सेकेंड नंबर क्वेश्चन चेक करते हैं। सी से टी के घर जाना है हमको। देखिए सी कहाँ पे है स्टेटमेंट में, ये रहा सी और ये रहा टी। सी से टी के घर जाना है, तो जब हम सी से वाई के घर जा रहे हैं तो वाई के घर का दरवाजा क्लोज है, मतलब ये कंक्लूजन गलत हो गया। नंबर क्वेश्चन को देखते हैं क्या कहता है ये क्वेश्चन, इसका कंक्लूजन क्या कहता है, स्टेटमेंट क्या कहता है। तो कंक्लूजन बच्चे लोग कहते हैं ये कि आर से ई के घर जाना है, आर से हमको ई के घर जाना है, और ये बोलता है कि हम तभी सही होंगे जब कम से कम जब हम आर से ई के घर जा रहे हो तो एक दरवाजे पे हमें डोरमेट ना लगा हो, ये नहीं कि हर दरवाजे पे डोरमेट लगा हुआ हो, तो कंक्लूजन वहां पे गलत हो जाएगा। चेक करते हैं इसको, आर से ई के घर, आर से आर से एस से के घर गए, अब इसमें देख रहे हैं कि एस कहीं पे है नहीं। आर से एक्स के घर जा रहे हैं तो इसमें देख रहे हैं कि एक्स कहीं पे है, ये तो ऐसी गलत हो गया। सेकेंड नंबर कंक्लूजन को हम चेक करते हैं, भी से जेड के घर जाना है हमको, तो भी ये रहा हमारा भी, ये रहा हमारा जेड, ठीक है। चलते हैं भाई, तो भी से टी के घर गए, तो टी इसमें कंक्लूजन में कहीं और है नहीं, इसलिए हम लोग भी से ई के घर चलेंगे। तो भी से ई के घर गए, ई के घर गए, ई के घर पहुंचे, ई से जेड के घर गए, पहुंच गए। अब ये कंक्लूजन कहता है कि हम तभी सही होंगे जब कम से कम एक दरवाजा पे डोरमेट ना हो। जब हम भी से ई के घर जा रहे हैं तो यहाँ दरवाजा तो ओपन है पर डोरमेट है, यहाँ भी दरवाजा ओपन है पर डोरमेट है, ये भी गलत होगा। उसी प्रकार फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्यू से डी जाना है हमको, क्यू यहाँ पे रहा, ये रहा हमारा डी। चलते हैं भाई, कैसे चलेंगे? तो जब हम क्यू से बी के घर जा रहे हैं तो दरवाजा क्या है बच्चों लोग, क्लोज है, स्टेटमेंट रॉन्ग। एल से एम के घर चलते हैं। जब एल से एम के घर जा रहे हैं तो चेक करते हैं एल और एम है कहाँ पे, तो इसमें देखते हैं कुछ गलत हुआ क्या। फाइव नंबर डी से क्यू, सॉरी यहाँ पे आर से बी है। सेकेंड स्टेटमेंट को हम लोग चेक करते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट are से बी, आर से बी हमको घर जाना है, ठीक है, चेक करते हैं तो आर यहाँ पे है और बी कहाँ पे है, आर यहाँ पे है और बी यहाँ पे है। चलते हैं भाई, आर से किसके घर जाएंगे, भी के घर, भी से पी के घर, पी से बी के घर। आर से भी के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है। भी से पी के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट नहीं लगा हुआ। पी से बी के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट नहीं लगा, तब ये कंक्लूजन सही होगा। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन कहता है बच्चा लोग, कंक्लूजन फर्स्ट है कि डब्ल्यू से एम के घर जाना है, डब्ल्यू से एम के घर जाना है हमको। सेकंड कंक्लूजन है एम से एल के घर जाना है। दोनों कंक्लूजन बता रहा है कि हम तभी सही होंगे जब हम जिसके घर से जिसके घर जा रहे हो कम से कम एक दरवाजा पे रास्ता में जाते वक्त एक दरवाजा पे डोरमेट ना लगा हो। दोनों कंक्लूजन ये, तभी हम सही होंगे। तो देखते हैं, फर्स्ट चेक करते हैं, डब्ल्यू से एम जाना है हमको, डब्ल्यू और एम कहाँ पे है, तो एम यहाँ है और डब्ल्यू यहाँ है, ठीक है। अब चलते हैं भाई, हमको डब्ल्यू से एम जाना है, ठीक है, तो डब्ल्यू से टी गया, टी से एम गया, डब्ल्यू से टी गया, टी से एम गए, डब्ल्यू से टी गए, दरवाजा ओपन डोरमेट नहीं लगा हुआ है, टी से एम गए, दरवाजा ओपन डोरमेट लगा हुआ है। बट ये बोल रहा है कम से कम एक ही दरवाजा ऐसा हो, एक ही दरवाजा ऐसा हो जहां पे डोरमेट ना लगा हो, कम से कम एक दरवाजा नहीं लगा हुआ है, एक दरवाजा सही होगा। सेकंड, एम से एल चलना है हमको, चलते हैं एल से एम, एल यहाँ पे रहा और एम यहाँ पे रहा।
तो जाएंगे कैसे, तो जब हम एल से एच के घर जा रहे हैं, इसको सेपरेट कीजिए, एल से एच के घर जा रहे हैं तो क्या दरवाजा क्लोज है, ये तो ऐसे ही रॉन्ग हो गया, आगे चेक करने की हमको जरूरत नहीं है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन को चेक करते हैं, पी से एच के घर जाना है, पी से एच के घर जाना है, पी यहाँ पे रहा और ये रहा एच, ठीक है, ये रहा एच। तो चलते हैं, कैसे चलेंगे, तो जब हम पी से बी के घर जा रहे हैं तो दरवाजा क्लोज है, पी से बी के घर जा रहे हैं तो दरवाजा क्लोज है, ये गलत हो गया ऐसे ही। सेकंड को चेक करते हैं, पी से एच जाना है इसमें भी, पी से एच जाना है इसमें भी, पी से बी जा रहे हैं तो दरवाजा क्लोज है, ये भी गलत। थर्ड को चेक करते हैं, आर से एक्स जाना है हमको, थर्ड में आर से कहाँ जाना है, एक्स जाना है, ठीक है, आर से एक्स जाना है हमको। चलते हैं भाई, तो सबसे पहले कहाँ जाएंगे, तो आर से वाई जाएंगे, ठीक है, पहुंच गए। वाई से एच जाएंगे, पहुंच गए। और एच से जब एक्स के घर जा रहे हैं तो दरवाजा क्लोज है, ये भी गलत, मतलब इसका तीनों कंक्लूजन रॉन्ग हो गया। एक चीज और माइंड कीजिएगा, एग्जाम में इतना छोटा छोटा स्टेटमेंट या तीन ही दो ही कंक्लूजन नहीं देगा, स्टेटमेंट बहुत बड़ा होता है, कंक्लूजन भी पांच से कम नहीं होगा, ज्यादा से ज्यादा तीन होगा, लेकिन स्टेटमेंट बड़ा बड़ा होता है, आपको थोड़ा खोजने में दिक्कत होगा, इसलिए प्रैक्टिस प्रैक्टिस कीजिएगा तो आप इस क्वेश्चन को यूं बना लीजिएगा, ठीक है। एट नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, के से आई के घर हमको जाना है और सेकंड कंक्लूजन जेड से आई। चेक करते हैं भाई, कंक्लूजन सही होता है या गलत, स्टेटमेंट में सेटिस्फेक्शन कर पाता है या नहीं कर पाता है। तो के से आई जाना है हमको, देखेंगे स्टेटमेंट में के कहाँ पे है, तो के ये रहा के, देखेंगे स्टेटमेंट में के कहाँ पे है, के ये रहा, आई कहाँ पे है भाई, आई ये रहा। अब चलना कहाँ है हमको, के से आई, तो जो के से आई हम तभी पहुंच पाएंगे जब हम के से आर जाएंगे, बट are का दरवाजा क्लोज है, इसलिए स्टेटमेंट कंक्लूजन गलत। सेकेंड, जेड से आई जाना है हमको, जेड से आई जाना है हमको सेकेंड में, चलिए चलते हैं। <clears throat> Z यहाँ रहा और ये रहा आई, जेड से ई आए, ठीक है, ई के घर पहुंच गया, ई से एन आए, इनके घर पहुंच गया, और एन से आई आए, आई के घर पहुंच गए। अब ये कंक्लूजन आठ नंबर क्वेश्चन का कंक्लूजन नंबर सेकंड क्या कहता है, ये कहता है कि हम तभी सही होंगे, जेड से आई के घर जाने में हम तभी सही होंगे जब कम से कम, जब हम जेड से आई के घर जा रहे हो तो कम से कम एक दरवाजा पे, कम से कम एक दरवाजा पे डोरमेट ना लगा हो। तो बाबू लोग देखो, जेड से ई गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट नहीं लगा हो। ई से एन गए, दरवाजा ओपन है पर डोरमेट लगा हुआ है। एन से आई गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट भी लगा हुआ है। तो ये तीनों दरवाजा में एक दरवाजा तो ऐसा है ना जहां पे डोरमेट नहीं लगा हुआ, मतलब कंक्लूजन सही हो गया। यदि यहाँ पे भी यहाँ पे भी अगर डोरमेट लगा होता तो ये कंक्लूजन क्या हो जाता है, रॉन्ग हो जाता। बट यहाँ पे दरवाजा ओपन है, डोरमेट नहीं लगा हुआ है, तो कंक्लूजन सही होगा। देखते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। फर्स्ट कहता है डी ओ से डी के घर जाना है हमको। चलते हैं भाई, किसके घर का दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है, किसके घर का दरवाजा ओपन नहीं है, डोरमेट नहीं लगा हुआ। बट कंक्लूजन तो हमारा ये कह रहा है कि भाई हम तभी सही होंगे, भाई हम तभी सही होंगे, ये चीख चीख कर कह रहा है कि भाई हम तभी सही होंगे जब ओ से डी के घर जा रहे हो और कम से कम हमको एक दरवाजा ऐसा मिलना चाहिए जहां पे डोरमेट ना लगा हो, जहां पे डोरमेट ना लगा हो। चेक करते हैं, ओ, उसके बाद डी, डी, ओ से ए गए, जब हम ओ से ए जा रहे हैं तो दरवाजा ही क्लोज है, तो ये तो ऐसी गलत हो गया, आगे हमको चेक करने की जरूरत ही नहीं। और चलते हैं दस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, देखिए चेक करते हैं इसको भाई। वाई से जेड के घर जाना है, दरवाजा ओपन भी होना चाहिए और डोरमेट भी नहीं होना चाहिए, कम से कम एक दरवाजा पे डोरमेट नहीं होना चाहिए, तो ये कंक्लूजन जाकर के क्या होगा, सही होगा। चेक करते हैं वाई और जेड को, देखते हैं कि स्टेटमेंट पे कहाँ पे है, ठीक है। तो वाई ये रहा, ये रहा वाई, वाई ये रहा जेड, ठीक है। चलते हैं चेक करते हैं, वाई से जेड के घर हमको जाना है, तो सबसे पहले हम किसके घर जाएंगे, तो वाई से एक्स के घर गए, एक्स से जेड के घर गए। दरवाजा तो ओपन है दोनों के घर के दरवाजा पर, बट दोनों के घर के दरवाजा पर डोरमेट लगा हुआ है और कंक्लूजन में डोरमेट नहीं लगा है, तब कंक्लूजन क्या हो गया, रॉन्ग। सेकंड को चेक करते हैं, वाई से जेड के घर जाना है, सेम कंडीशन, वाई से एक्स आए, एक्स से जेड के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है, चलिए ये सही हो गया।
इलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एन से के के घर जाना है हमको, एन से के के घर जाना है हमको। चेक करेंगे भाई एन कहाँ पे है, एन ये रहा, के कहाँ पे है, के यहाँ पे है। चलते हैं भाई, एन से आई के घर आए, एन से आई के घर आए, ठीक है। आई से सी के घर आए, सी से जी के घर आए, ठीक है, और जी से जी से के के घर आए। एन से आई के घर, दरवाजा ओपन डोरमेट नहीं लगा हुआ है। आई से सी के घर, दरवाजा ओपन डोरमेट नहीं लगा हुआ है। सी से जी के घर, दरवाजा ओपन डोरमेट नहीं लगा हुआ। जी से के के घर, दरवाजा ओपन भी है डोरमेट भी लगा हुआ है। बट ये कंक्लूजन कहता है कि कम से कम एक दरवाजा ऐसा होना चाहिए जहां पे डोरमेट नहीं लगा हुआ है। तो इसमें तो हमको एक दो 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 दरवाजा मिल गया, कंक्लूजन राइट। सेकेंड को चेक करते हैं, टी से ई के घर जाना है हमको। चलिए देखते हैं टी कहाँ पे है। तो टी रहा यहाँ और सी सी रहा यहाँ, ठीक है, टी रहा यहाँ, सी रहा यहाँ। तो चलते हैं हम लोग। तो सी से जी के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है। जी से के के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है। के के घर गए, के से टी के घर गए। जब के से टी के घर गए, ये टी है, ठीक है, टी के घर गए तो दरवाजा क्लोज है, ये गलत। जे से एम के घर जाना है हमको, चेक करते हैं जे से एम कैसे चलते हैं भाई, इसको भी चेक कर लिया जाए थोड़ा। जे से एम के घर जाना है, जे कहाँ है, यहाँ है, था नहीं कहा जाता जे यहाँ और एम, एम यहाँ, जे से एम के घर जाना है, ठीक है, चलते हैं भाई। तो जे से हम जब के के घर जा रहे हैं, दरवाजा क्लोज है, तो ऐसे ही गलत हो गया। बारह और तेरह देखिए, दो मिनट का समय देते हैं, सोल्व कीजिए खुद से।
चलिए देखते हैं इसको। बारह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। सी से जी के घर जाना है हमको, सी से हमको जी के घर जाना है। सेकंड कंक्लूजन एच से ए जाए या ए से एच। चलिए चेक करते हैं। तो कभी भी हम राइट से लेफ्ट जाते हैं। सी से जी, जी हमारा ये रहा और सी हमारा ये रहा, सी एक यहाँ पे है, बट वैसा स्टेटमेंट को पकड़ेंगे जिससे हम इसके घर पहुंच पाए। चलते हैं सी से जी, जी से एफ गए, ठीक है, एफ से जी जा रहे हैं, दरवाजा क्लोज, रॉन्ग हो गया। एच से ए जाते हैं, एच से ए, ठीक है, चलते हैं, एच से सी गए, सी से ए जा रहे हैं, दरवाजा क्लोज, गलत हो गया। सेम थर्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। टी से यू जाना है हमको, टी से यू जाना है, टी ए रहा और यू ये रहा, ठीक है, चलते हैं भाई टी से यू के घर, तो टी से एल के घर जाएंगे, पहुंच गए। एल से क्यू के घर जाएंगे, पहुंच गए। क्यू से यू के घर जाएंगे, पहुंच गए। कंक्लूजन सही हो गया। कंक्लूजन बोलता है कम से कम एक दरवाजा ऐसा होना चाहिए जिसके घर से जिसके घर हम जा रहे हैं जहाँ पे डोरमेट नहीं लगा हुआ है। यहाँ भी डोरमेट नहीं है, सही हो गया। डब्ल्यू से टी चलते हैं, तो डब्ल्यू है यहाँ पे, टी है यहाँ पे, डब्ल्यू से क्यू गए, क्यू से एल जा रहे हैं तो दरवाजा ही क्लोज है, गलत हो गया। तीन नंबर, टी से यू के घर जाना है। अब ये बोलता है कि हम, हमारा भी कंडीशन है कि हम तभी सही होंगे जब हम टी से यू के घर जा रहे हो। जब हम टी से यू के घर जा रहे हो तो कम से कम एक दरवाजा ऐसा मिलना चाहिए जहां पे डोरमेट नहीं लगा हुआ हो। टी से you check करते हैं भाई, टी कहाँ है, फर्स्ट टी यहाँ, सेकंड टी यहाँ, यू यहाँ, यू यहाँ। अब हम स्टेटमेंट में किस स्टेटमेंट को पकड़ें कि टी से यू के घर पहुंच जाए, तो देखते हैं किसको पकड़ते हैं सबसे पहले हम लोग, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग, टी से के के घर गए, पहुंच गए, डोर ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है। के से यू के घर गए, डोर ओपन है, डोरमेट नहीं लगा हुआ। एफ से के के घर चलेंगे, चलते हैं भाई एफ से के के घर। तो एफ से कहाँ जाएंगे हम पहले, तो एफ से भी के घर जाएंगे, डोर ओपन डोरमेट लगा हुआ है, पहुंच गए। भी से यू के घर जाएंगे, डोर ओपन है, डोरमेट नहीं लगा हुआ है। जब यू से के के घर आ रहे हैं तो डोर ही क्लोज है, तो गलत हो गया। एल से सी के घर चलते हैं हम लोग, एल से सी के घर देखते हैं क्या कहता है। तो एल रहा ये यहाँ पे एल रहा और सी रहा यहाँ पे, तो एल से जब के जा रहे हैं तो दरवाजा क्लोज है, गलत हो गया। ऐसे ही आगे चेक करने की हमको जरूरत ही नहीं है। Fifteen number question, fifteen number question को देखते हैं। एफ से आर के घर जाना है हमको, एफ से आर के घर जाना है हमको, तो एफ ये रहा एफ और ये रहा आर, ठीक है, चलते हैं भाई। तो एफ से ओ के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट लगा हुआ है, हम ओ के घर पहुंच गए। ओ से आर के घर गए, दरवाजा ओपन है, डोरमेट नहीं लगा हुआ। कंक्लूजन में बोलता है कि जब हम एफ से आर के घर जा रहे हो तो कम से कम एक दरवाजा ऐसा मिलना चाहिए जहाँ पे डोरमेट ना लगा हो, मतलब सही है। एच से एम के घर जाएंगे, चलिए एच यहाँ एम यहाँ, ठीक है, चलते हैं भाई एच से एम के घर। तो एच से के के घर गए, दरवाजा ओपन डोरमेट नहीं लगा हुआ है। के से एम के घर गए, दरवाजा ओपन डोरमेट लगा हुआ है, बट एक जगह तो ऐसा है जहाँ पे डोरमेट नहीं लगा हुआ है, मतलब ये भी कंक्लूजन सही हो गया। चलिए तो ठीक है, हमने आज के सेशन में पंद्रह क्वेश्चन किया, पंद्रह क्वेश्चन किया, पंद्रह क्वेश्चन का हमने प्रैक्टिस किया। I hope कि आप सभी को बहुत समझ में आया होगा। और जो बच्चा नए हैं जिनको समझ में नहीं आ रहा वो इस वीडियो को कम से कम दो बार तीन बार जरूर देखें। एक बार में नहीं समझ में आएगा, दो से तीन बार जब देखिएगा तो आपको पक्का समझ में आएगा। ठीक है, सेशन को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। ताकि बहुत बहुत धन्यवाद।